तो भी यह गाड़ी का माईलेज बढ़ता ही जा रहा है मुझे लग रहा है यह 20 भी टच कर जाएगा यह 20 क्रॉस भी कर जाएगा तो थर्ड सर्विस के बाद गाड़ी का माईलेज बढ़ा के है तो भाई टाइम 11 बच चुके हैं और यह बांदावगड का मोगली कटनी के लिए हलो नमस्तर सश्रेकाल क्या हाल भाई लोग मैं शुटर विजय और स्वागत है आपके अपने युटूब चैनल पर तो भाई आज मैं बांदावगड से वापस जा रहा हूं घर और यहां मैं वैडिंग शूट के लिए आया हुआ था वो सारी चीज़े कंप दिया है तो आज हम लोग गाड़ी चलाने वाले अराम से ना बहुत जादा जल्दी में जाएंगे ना बहुत स्लो जाएंगे 80 से 100 के बीच में कार चलाएंगे और देखते हैं कि मीटर पे कितना माइलेज अपना आता है थर्ड सर्विस के बाद माइलेज बढ़ा है या उत देती है नहीं वो देखेंगे 170 किलोमेटर की रेंज है सबको कर लेते हैं जीरो यह देखो तो अब चलते हैं देखते हैं कि यह मीटर पे क्या माइलेज हमें शो होता है कटनी पहुंचते तक तो भाई 510 का फ्यूल कराया मैंने रेंज भी यहां पर बढ़ गई है 258 हो गई है तो आपको रेंज नहीं देखना है आपको देखना है कि अपनी गाड़ी कितने का माइलेज निकाल रही है मैंने रिस्क ना लेते हुए फ्यूल करा लिया कि आगे हो सकता है कि थोड़ा दिक्कच जाए तो फ्यूल करा लिया है और थर्ड सर्विस के बाद कितनी रेंज आती है हम वो चेक करेंगे इसके पहले वाले जो मैंने वीडियो बनाया था जब जब जावलुपुर्स में मै मैंने देखा गाड़ी में 23 तक का भी माइलेज दिखाया है तो इसलिए मैंने वह रिकॉर्ड बस किया लेकिन मुझे थोड़ा सा डाउट है कि उतना तो वापस नहीं जाने वाली तो आज चेक करते हैं कि कितना जाती है थर्ड सर्विस के बाद यहां माइलेज उतना ही रह तो इसलिए यह है बांदाओगड की ब्यूटी देख रहो रोड किनारे इसमें सारे हिरान है तो भाई देख लो अभी अपनी कार चल रही है क्रूज पर क्रूज दिखा रहा है और यहां पर देखो एमाइडी पर कितना दिखा रहा है माइलेज 17.1 का अभी अपनी कार माइलेज दे रही है 16.8 दीरे दीरे यहां भी बढ़ेगा अभी 43 किलो मेटर चल चुके है और लगबग 50 किलो मेटर और बाकी है तो सिटी पहुंचने के पहले ही हम एक बार फिर से चेक करेंगे क्योंकि एक बार सिटी में एंटर कर गए तो माइलेज डाउन हो जाएगा सिटी कहुंचने के पहले एक बार चेक करते हैं कि कितना माइलेज और बढ़ता है इन दौर वाली ट्रिप से तो थोड़ा जादा आया है इसके पहले जो मैंने वीडियो बनाया था उसमें 15.8 तक तुरंत कम भी हो जाए और क्रूस पे चल रहा है तो अच्छे से सारी चीजे समझ में आ जाएंगी तो देखते हैं आगे 17 को क्रॉस करता है या नहीं तो गाइस अभी कहीं रुकने का सीन नहीं बन रहा है क्योंकि गाड़ी भी माइलेज सही दे रही है और बंदें सो ही रह खा रही है तो यार थर्ड सर्विस के बाद फर्क तो पड़ा है क्योंकि अभी जब मैंने इंदौर से कटनी वाली ट्रिप की थी दो बार से तीन बार मैं से सोनेट से आ चुका हूं कटनी इंदौर कटनी इंदौर किया है लेकिन उस टाइम पे मुझे कभी भी 17 तक तो दि इसका उलब के माइलेज बढ़ गया है गाड़ी का थर्ड सर्विस के बाद अगर आप प्यार से चलाओको ना तो गाड़ी माइलेज भी आपको बढ़िया देगी बात करते करते देखो बढ़ गया 18.6 क्या लगता 20 क्रॉस करेगा यर नहीं चलो देखते हैं है कि कटनी बचाया है भी 40 किलो मेटर और कटनी एंटर करने के पहले ही हम माइलेज इसका देख लेगे और एक बार घर में चलके चेक करेंगे कि सिटी में एंटर करने के बाद कितना माईलेज पर्क बढ़ता है कितना डाउन होता है तो भाई एक बार और नजर डालो माईलेज बढ़के हो गया है 19.5 और यह अभी और बढ़ता जाएगा यह अभी यहां पर रुकेगा नहीं तो मज़ा आ रहा है भाई पैसे कर चुए है third service में लेकिन माईलेज भी बढ़ा है तो third service अगर आप नहीं करा रहे हो अपनी कार की तो जल्दी से करा लो अगर आपको चाहिए एक अच्छा माईलेज ठीक है तो Kia Sonnet माईलेज तो देती है लेकिन आपको प्यार से चलाना है तो कंपनी गोलती है उतना माईलेज तो देती है गाड़ी तो इसका 18-19 का कंपनी ने बोला था लेकिन जब से मैंने कार लिए एक साल इतना माईलेज तुम मैंने कभी नहीं देखा थर्ड सर्विस के बाद वो चीज देख रही है मुझे माईलेज तो पढ़ गया है वाई 20 टच करके अपनी गाड़ी पीस का माईलेज दिखा रहा है कार में कि आप थुम्हें mm अकुप मैंटर कर रहा है थी और सिटी कि पोहुंचने के पहले सिटे ने के पहले कि थी य्यर्म आप देख लो 20,3 का माईलेज गाड़ी ने निकाल आया बढ़ीया माईलेज आ गया और इतने की मुझे उमीद नहीं ती कि कार शेयतना मालेज मिलेगा मुझे और बढ़िया है अब देखते सिटी में एंटर करने के बाद ये धीरे-धीरे कम होगा तो कितना कम होता है घर पहुंचते-पहुंचते यहां से लगबग मेरा घार अभी भी 10 km है तो चेक करते है टोटल हम चल चुगे है 90 km है तो भाई हमारा एक बंदा जा रहा है यहां से पैसे वासे तो नहीं चीए ना को जरूते ही नहीं है करता हूं मैं पिमेंट कल तक हाँ तो भाई घर पहुंच गया हूं मैं और अभी देखो 18.5 का माइलेज दिखा रहा है मलब सिटी में एंटर करने के बाद भी ज्यादा माइलेज कम हुआ नहीं 98 km मैंने बोला था 90 पे था जब मैं तब मैंने बोला था कि घर लग बग 10 km बचा है तो यह टोटल 8 km और चली वहां से और एवरेज 18.2 का इस पर दिखा रहा है 18.2 और 18.4 यह देखो ऐसा माइलेज दिखा रहा है आगे हूं मैं मम्मी आ गई मम्मी को पहले ही फोन कर दिया था मलब वह उतना ही दिखा था जितना मेरी गाड़ी हो पहले से दिखा रहा है 16 15 ऐसा कुछ मैंने सूचा कि निकल रहे हैं और अभी अभी कार की सर्वेस हुई है तो आप लोगों को थर्ट सर्वेस के बाद क्या माइलेज दे रही है वो दिखा देते हैं ऐसा कुछ था यह व सब्सक्राइब करना मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाइबाए